हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सभी लोग। देखिएगा लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या स्टार्ट किया था, तो लास्ट क्लास में हम लोग रेशनल नंबर और इरेशनल पर डिस्कस कर रहे थे। तो आप सभी लोगों को अच्छा खासा नॉलेज हो गया होगा रेशनल नंबर और इरेशनल को लेकर। तो कुछ और चीजें हैं रेशनल और इरेशनल पर जानेंगे, फिर उसके बाद क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक क्वेश्चन ही लिखा हुआ है। क्वेश्चन हमारे आपके पास ये है कि पाई क्या है, रेशनल है या इरेशनल है, या फिर रेशनल या इरेशनल दोनों है, या कुछ भी नहीं है। तो चलिए पाई के बारे में समझते हैं। सबसे पहले आप बताइए आंसर कि पाई क्या है, फिर उसके बाद जो है हम बताते हैं। तो देखिएगा पाई के बारे में सबसे पहले जानेंगे पाई होता क्या है। तो आप लोग जो है नोट डाउन कर लीजिए, पाई एक इरेशनल नंबर है, पाई एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। पाई जो है वो एक इरेशनल नंबर है। जितने लोगों को भी कंफ्यूजन था कि पाई रेशनल होता है, तो वो लोग अपना कंफ्यूजन दूर कर लीजिएगा। जो पाई है वो एक इरेशनल यानी अपरिमेय संख्या होती है, ठीक है। तो देखिए जो पाई की वैल्यू होती है वो क्या होती है, जो पाई की वैल्यू है वो कितनी होती है, तीन three point one four one five nine two six five infinite तक। तो जो पाई की वैल्यू है वो three point one four one five nine two six five ये इन्फाइनाइट तक होती है, ठीक है। अब आप यहां पर ध्यान से देखोगे तो ये एक डेसिमल लिखा हुआ है जो डेसिमल इन्फाइनाइट तक जा रहा है। ये एक ऐसा डेसिमल है जो इन्फाइनाइट तक जा रहा है। तो आप इसको क्या बोलोगे, इसको बोलोगे नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। तो हमने आपको नॉन टर्मिनेटिंग वाले में भी बताया था कि जब डिजिट रिपीट नहीं करते हैं, तो यहां पर आप देखोगे कोई भी डिजिट रिपीट नहीं कर रहा है, three point one four one five nine two six five, यानी कोई भी डिजिट रिपीट नहीं कर रहा है, तो इसको बोलेंगे non terminating non repeating, non terminating non repeating. तो आप सभी लोगों को पता है और हमने आपको लिखवाया भी था कि non terminating non repeating decimal जो होते हैं, ऐसे डेसिमल को क्या बोलते हैं, ऐसे डेसिमल इरेशनल होते हैं। ऐसे सारे डेसिमल क्या होते हैं, इरेशनल नंबर होते हैं। तो ये तो एक बेसिक सा हो गया कि पाई की वैल्यू इतनी होती है जो कि एक non terminating non repeating decimal होता है, जिस वजह से हम पाई को एक इरेशनल नंबर बोल देते हैं। अब यहां पर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन भी होता है कि रेशनल नंबर हमने पढ़ा है कि ऐसे नंबर्स जिनको हम पी अपान क्यू फॉर्म में चेंज कर सकते हैं उनको रेशनल नंबर बोला जाता है। तो आप लोगों आप लोगों का ये अगला क्वेश्चन हो सकता है कि पाई की जो वैल्यू है वो बाईस बटे सात होती है, ठीक है। पाई की जो वैल्यू है वो बाईस बटे सात होती है, और ये जो ट्वेंटी टू अपान सेवन लिखा हुआ है ये एक पी अपान क्यू फॉर्म में है, ये पी अपान क्यू फॉर्म में है। अगर ट्वेंटी टू अपान सेवन ये पी अपान क्यू फॉर्म में है तो इस हिसाब से इसको एक रेशनल नंबर होना चाहिए, इसको एक रेशनल नंबर होना चाहिए।
रेशनल नंबर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर पाई की जो वैल्यू है ये भी है और पाई की वैल्यू ये भी है। ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन जब आप देखोगे तो ये रेशनल नंबर हो जाएगा, लेकिन जब आप इस चीज को देखोगे तो ये इरेशनल हो जाएगा। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि एक ही, एक ही नंबर है, पाई हमारे पास एक है, और जो पाई की अलग-अलग वैल्यूज पर ये कभी रेशनल हो जा रहा है कभी इरेशनल। तो इस चीज को देखिए आप ध्यान से समझिएगा, जो हमने यहाँ पे लिखा है pi is equal to twenty two upon seven, ऐसा नहीं होता है। ये जो है पाई जो है वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन के एग्जैक्टली बराबर नहीं होता है। ये आप लोग जो है अपना कंफ्यूजन दूर कर लीजिए। जो पाई की अप्रॉक्स वैल्यू होती है वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होती है। पाई की जो अप्रॉक्स वैल्यू है वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होती है। पाई की एग्जैक्ट वैल्यू 3.141592 ये होती है। ये जो बाईस बटे सात है ये अप्रॉक्स वैल्यू है पाई की, और ये पाई जो है वो बाईस बटे सात के बराबर नहीं होता है। और जो ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन है वो तो रेशनल नंबर होता ही होता है। यहां से आप कह सकते हो कि जो पाई है वो एक इरेशनल है, और पाई को कभी भी बाईस बटे सात यानी ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन के बराबर नहीं करेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ अप्रॉक्स वैल्यू होती है। एग्जैक्ट वैल्यू ये है और हम एग्जैक्ट वैल्यू के हिसाब से आंसर देंगे, ये एक इरेशनल नंबर होता है ना कि रेशनल। तो आप इस चीज को याद रखिए, पाई जो है रेशनल नहीं होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, which one of following rational number has non terminating and repeating decimal. तो आपको जो है इसमें बताना है कि कौन सा ऐसा जो नंबर है वो non terminating and repeating decimal है। तो आपके पास चार ऑप्शंस लिखे हुए हैं, कौन कौन से ऑप्शन है, fifteen upon sixteen hundred and twenty three upon eight, thirty five upon fifty और सेवनटीन अपॉन सिक्स। तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं और आपको बताने हैं, बताना है इसमें कि ये non terminating but repeating decimal आपको इसमें से छांटने हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको एक कॉन्सेप्ट है वो पता होना चाहिए। कॉन्सेप्ट क्या है, जब भी आप किसी नंबर को प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो, दो और पांच को छोड़कर, जब भी आप किसी नंबर को एनी नंबर आप किसी प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो, प्राइम नंबर, तो अभी हम प्राइम नंबर के बारे में चर्चा करेंगे आगे, लेकिन आप सभी लोगों को प्राइम नंबर की थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन तो जरूर होगी, आपको पता होगा कि प्राइम नंबर कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो दो और पांच यानी टू और फाइव को छोड़कर अगर आप किसी भी प्राइम नंबर से किसी भी नंबर को डिवाइड करते हो, any number divided by prime number, और जो प्राइम नंबर है वो दो और पांच नहीं होना चाहिए। अगर आपकी जो वैल्यू है, अगर वैल्यू है डेसिमल में आ रही है तो वो डेसिमल हमेशा क्या होगा, non terminating but repeating, non terminating but repeating decimal. देखिए फिर से इसको समझेंगे। जब भी आप किसी नंबर को प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो, ऐसा प्राइम नंबर यानी दो और पांच नहीं होना चाहिए, तो जब भी आप किसी नंबर को प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो, अगर आपका जो आंसर है वो डेसिमल में आ रहा है तो वो जो डेसिमल होगा वो certainly non terminating but repeating decimal होगा। ये हो गया एक चीज। अगर आप किसी भी नंबर को, अगर आप किसी नंबर को दो या पांच से डिवाइड करते हो, अगर आप किसी नंबर को दो या पांच से डिवाइड करते हो, अगर वो नंबर कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, कहने का मतलब है आपका जो आंसर है वो पॉइंट में जा रहा है, डेसिमल में जा रहा है, तो वो जो डेसिमल है वो क्या आएगा, हमेशा हमेशा आपका डेसिमल टर्मिनेटिंग वाला आएगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल। हमने आपको टर्मिनेटिंग डेसिमल और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बताया है कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है। देखिएगा, किसी भी नंबर को अगर आप टू से या फाइव से डिवाइड करते हो और आपका अगर आंसर डेसिमल में जाए, अगर वो संख्या कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, आपका आंसर डेसिमल में जाए, तो वो जो डेसिमल अगर आएगा वो हमेशा टर्मिनेटिंग ही होगा अगर आप टू से या फाइव से डिवाइड करते हो। इसके जस्ट अपोजिट अगर आप किसी नंबर को टू और फाइव को छोड़कर बाकी जितने भी प्राइम नंबर हैं उनसे डिवाइड करोगे तो आपका जो डेसिमल है वो हमेशा non terminating but repeating decimal ही आएगा। अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, सॉल्व करिए, अब आपके समझ में आएगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। देखिएगा, सबसे पहले हम पहला ऑप्शन देखेंगे, यहां पर क्या लिखा हुआ है, फिफ्टीन अपान सिक्सटीन हंड्रेड ये लिखा हुआ है। तो आप यहां पर देख सकते हो जो सिक्सटीन हंड्रेड लिखा हुआ है, सिक्सटीन हंड्रेड में ये जो सिक्सटीन इंटू हंड्रेड आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, यानी कि टेन इंटू टेन, और टेन में आपका टू भी है और फाइव भी है। जो ये टेन लिखा हुआ है, हम यहाँ पे डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं, यानी कि हमारे पास एक नंबर है फिफ्टीन और फिफ्टीन को हमने डिवाइड किया है एक प्राइम नंबर से, और वो प्राइम नंबर आपका क्या है, फाइव। प्राइम नंबर क्या है आपका, फाइव है और टू भी है, दोनों है। तो यहां से जो वैल्यू आएगी वो हमेशा टर्मिनेटिंग आएगी, यहां से जो वैल्यू आएगी वो हमेशा टर्मिनेटिंग डेसिमल ही आएगा। हमने आपको बता रखा है कि किसी भी नंबर को अगर आप प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो और वो प्राइम नंबर टू या फाइव है तो आपका जो आंसर है वो हमेशा टर्मिनेटिंग डेसिमल ही आएगा। सेकंड ऑप्शन है twenty three upon eight, twenty three upon eight. तो आप यहां पर भी देख सकते हो ये two into two into two है, यानी कि जो एट है वो क्या है, टू क्यूब है। ये जो आपका डिनोमिनेटर है तो डिनोमिनेटर में आपका टू और फाइव के अलावा कोई भी प्राइम नंबर नहीं आना चाहिए। यहां पर आप देख सकते हो टू और फाइव के अलावा यहां पर कोई भी प्राइम नंबर नहीं है। यहां पर भी देखिए टू ही है, इसके अलावा कुछ नहीं है, तो यहां पर जो आंसर आएगा वो भी आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल ही आएगा। यहां पर भी टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा। अब देखते हैं जो आपका थर्ड है ऑप्शन thirty five upon fifty, thirty five upon fifty. तो अब आप यहां पर देखोगे फिफ्टी लिखा है, तो फिफ्टी में आपको देखना है कौन कौन से प्राइम है, कौन कौन से इसमें प्राइम नंबर छुपे हुए हैं। तो यहाँ पे फाइव है, टू है, फाइव है, यानी टू और फाइव ही है, तो यहां से भी आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल ही आएगा। अब हम बात करते हैं फोर्थ ऑप्शन की। फोर्थ ऑप्शन क्या है, sixteen seventeen upon six, seventeen upon six. तो अब आप यहां पर देखोगे जो सिक्स लिखा है, सिक्स लिखा है उसको आप क्या लिख सकते हो, टू इंटू थ्री। तो यहां पर जो आपका प्राइम नंबर है थ्री जो है वो प्राइम नंबर है, और ये प्राइम नंबर टू और फाइव के अलावा तीसरा प्राइम नंबर आ गया। अगर आप आप किसी भी नंबर को टू या फाइव के अलावा किसी प्राइम नंबर से डिवाइड करोगे तो आपका जो आंसर है वो नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग आएगा। और क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया था, आपको ये पहचानना था कि इसमें से कौन सा non terminating but repeating decimal आएगा। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आप लोग जो है इसका जो है पूरा लिख लीजिएगा कि जब भी आप किसी भी नंबर को टू या फाइव से डिवाइड करते हो तो आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल आता है, इसके अलावा किसी प्राइम नंबर से डिवाइड करते हो तो आपका नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग आता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, आपको इसमें से पहचानना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो जो आपका पहला है वो क्या लिखा हुआ है, every integer is a rational number, every integer is a rational number. देखिए हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि रेशनल नंबर में क्या क्या चीजें आती हैं। तो रेशनल नंबर में सबसे पहले तो आपका इंटीजर आएगा, फिर उसके बाद टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा और non terminating but repeating decimal, ये आपकी तीन चीजें जो हैं वो रेशनल में आएंगी। तो जो पहला आपका लिखा है point, every integer is a rational number, तो बिल्कुल सही लिखा है, जितने भी INTEGERS होते हैं वो हमारे रेशनल नंबर होते हैं। Second, every rational number is a real number. आपका जो सेकंड लिखा हुआ है वो क्या कह रहे हैं, every rational number is a real number. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमने आपको स्टार्टिंग में ही बता रखा है कि जो रियल नंबर होता है, जो रियल नंबर होता है हम उसको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। पहला जो रेशनल नंबर हो गया, दूसरा इरेशनल हो गया। जो भी आपके सारे रेशनल नंबर है वो रियल होंगे, क्योंकि हमने जो है रियल नंबर को ही दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक तो रेशनल और इरेशनल। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, पहला ऑप्शन भी, पहला पॉइंट भी सही है और आपका दूसरा पॉइंट भी सही है।
फिर देखिए आपके सामने स्क्रीन पे अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, how many rational number between one and one thousand, एक और एक हज़ार के बीच में कितने रेशनल नंबर होते हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखिए आपको एक कॉन्सेप्ट बताते हैं। तो कुछ कॉन्सेप्ट हैं वो आपको क्वेश्चंस के थ्रू बताए जाएंगे, तो आपको जो है उनको नोट डाउन करते रहना है। तो सबसे पहले आप नोट करिए, अगर आपके पास कोई भी दो इंटीजर लिखे हुए हैं, हम दो इंटीजर ले रहे हैं वो भी कंसेक्यूटिव integers, टू और थ्री, ठीक है, टू और थ्री, टू एंड थ्री, तो इसके बीच में आप देखोगे कितने रेशनल नंबर आ सकते हैं। तो देखिए यहां पर 2.1, इन दोनों के बीच में 2.1 होगा, 2.2 होगा, 2.3 होगा, 2.11 भी होगा, 2.111 भी होगा, 2.14, 2.594, 2.6259, 2.991, 2.99997। तो आप देख सकते हो कि हमने जितने भी डेसिमल लिखे हैं, जितने भी डेसिमल यहाँ पे लिखे हैं वो सारे के सारे रेशनल नंबर हैं। इतना आप लोगों को समझ में आ रहा है क्योंकि ये सारे के सारे नॉन टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग डेसिमल हैं। तो सारे के सारे जो है इन, इन दोनों के बीच में भी हैं। आप देख सकते हो कितने सारे जो है डेसिमल, कितने सारे नंबर्स यहाँ पर सोचे जा सकते हैं जो दो और तीन के बीच में लाई करेंगे। तो इस चीज से एक, एक पॉइंट निकल के आता है, वो पॉइंट क्या होता है देख, इसको नोट डाउन कर लीजिए। There are infinite, there are infinite rational number, there are infinite rational number between, between two rational number. किन्हीं दो रेशनल नंबर, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में असंख्य परिमेय संख्याएं होती हैं। ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो यहां पर आप बहुत सारी संख्याएं सोच सकते हो, अनंत इनफाइनाइट नंबर्स आप सोच सकते हो दो और तीन के बीच में। इसके अलावा अब आप देखिए दूसरा एग्जांपल लेंगे, इसी में ये लिखा है टू और ये लिखा है थ्री, तो इन दोनों के बीच में अब आपको यहां पे लिखना है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, यानी कि आपको इररेशनल नंबर लिखने हैं। इन दोनों के बीच में आपको इररेशनल नंबर लिखने हैं कि किन्हीं दो रेशनल नंबर के बीच में कितने इररेशनल नंबर होते हैं, ये चीज देखनी है यहां पर। तो अगर आप यहां पर इन दोनों के बीच में इररेशनल नंबर लिखने की कोशिश करोगे तो किस तरीके से लिखोगे, जैसे कि two point one five, one three, one nine, one four, इस तरीके से इनफाइनाइट तक, two point nine five, three two four five nine, इस तरीके से, two point seven two, nine two four five, ये इनफाइनाइट तक। तो देखिए आप यहां पर देखिए हमने जो भी तीन डिजिट लिखे हैं, तीन यहां पर डेसिमल हमने लिखे हैं, वो सारे के सारे नॉन टर्मिनेटिंग, ये सारे के सारे क्या हैं, non, non terminating non repeating. अगर ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है तो इसका मतलब है हमने यहां पर क्या लिखा है, इरेशनल नंबर्स लिखे हैं। तो हमने यहां पर इरेशनल नंबर लिखे हैं। तो टू और थ्री, ये सारे के सारे जो नंबर्स लिखे हैं, डेसिमल लिखे हैं, ये टू और थ्री के बीच में आ रहा है। इसी तरीके से आप बहुत सारे नंबर सोच सकते हो, बहुत सारे इरेशनल नंबर सोच सकते हो जो टू और थ्री के बीच में लाई करेंगे। तो इस पूरे चीज का क्या मतलब निकल के आता है, देखिए इसी चीज को आप यहां पर लिख सकते हो, there are infinite irrational number between two rational number. तो यहां पर हम इसको भी नोट डाउन कर दे रहे हैं कि आप यहां पर असंख्य इरेशनल नंबर सोच सकते हो, इनफाइनाइट इरेशनल नंबर सोच सकते हो। तो लिख लीजिएगा there are infinite irrational number. देखिए इनफाइनाइट रेशनल नंबर भी हो सकते हैं और इनफाइनाइट इरेशनल भी होते हैं बिटवीन टू रेशनल नंबर। ये तो आपका हो गया कॉन्सेप्ट। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है how many rational number between one to one thousand. तो वन टू वन थाउजेंड हमने आपको यहां पर एक कंसेक्यूटिव नंबर्स लिए थे, हमने यहां पर आपके, अ, जो है एग्जांपल में कंसेक्यूटिव नंबर्स लिए थे, तब आपको बताया था कि यहां इनफाइनाइट आते हैं। तो यहां पर तो बहुत सारा गैप है वन टू वन थाउजेंड, इसके बीच में तो आप बहुत सारे नंबर सोच सकते हो। जब किन्हीं दो जो कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं उनके बीच में जब इनफाइनाइट रेशनल नंबर आ जाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आप किन्हीं कोई भी दो, अ, नंबर ले लीजिए, उन दोनों नंबर के बीच में आप इनफाइनाइट रेशनल नंबर लिख सकते हो और इनफाइनाइट इरेशनल नंबर भी लिख सकते हो। तो इसका जो है वो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इनफाइनाइट। तो इस चीज को भी आप नोट कर लीजिएगा, there are infinite rational number between two rational number. Next question आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, which one of following is correct, the sum of two irrational number. यहां पर किन्हीं दो इरेशनल नंबर के सम की बात कर रहे हैं। तो देखिए चार ऑप्शन आपके आपके स्क्रीन पे लिखे हुए हैं, is always a natural, may be rational और इरेशनल, ऑलवेज ए रेशनल और ऑलवेज अ इरेशनल। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं और जो यहाँ पे बात की जा रही है वो sum of two irrational number की बात की जा रही है। तो sum of two irrational number, अंडर रूट टू, तो आप सभी लोगों को पता है जो अंडर रूट टू लिखा हुआ है ये एक इरेशनल नंबर है। हमने आपको एक और डिवाइडेशन बताया था रेशनल और इरेशनल के बीच में रूट वाला नंबर। तो जब रूट रूट वाला नंबर को आप कैसे डिफाइन करते हो कि ये रेशनल में है या इरेशनल में है, तो उसके लिए आपको जो रूट के अंदर नंबर लिखा है उसको देखना है। वो नंबर अगर परफेक्ट स्क्वायर है, अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है तो वो रेशनल में जाएगा, अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है तो वो इरेशनल में जाएगा। यानी कि अगर यहीं पर अंडर रूट फोर लिखा होता तो ये रेशनल नंबर हो जाता, तो ये रेशनल नंबर हो जाता। क्यों? क्योंकि इसकी जो वैल्यू है वो दो के बराबर है। अब जाते हैं अपने क्वेश्चन पर। ये तो हो गया रिवीजन आपका, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एज्यूम किया है कि हमारे पास एक रेशनल, एक इरेशनल नंबर रूट टू है और दूसरा इरेशनल नंबर क्या है, माइनस रूट टू। देखिए ये भी रेशनल नंबर है, ये भी इरेशनल नंबर है और ये भी इरेशनल नंबर है और दोनों डिफरेंट है। अब बात की जा रही है कि यहां पर इन दोनों के सम की, तो आप कोई भी दो नंबर लेकर देख सकते हो, आप कोई भी दो नंबर लेकर देख सकते हो। तो हमने यहां पर ये दो नंबर लिए हैं। जब आप इन दोनों को ऐड करोगे, जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो आपका जीरो आने वाला है। जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तब आपका जीरो आने वाला है। तो जीरो क्या है? ये एक रेशनल नंबर है। जीरो क्या है? जीरो एक रेशनल नंबर है। तो आपको जो है अपने मन से अपने मन से इरेशनल नंबर दो लेने हैं और उनका सम करना है, फिर उसके बाद देखना है कि क्या-क्या चीजें आ सकती हैं। तो हमने यहाँ पे दो नंबर्स लिए इरेशनल, उनको ऐड किया तो हमको एक रेशनल वैल्यू मिल गई। चलिए और देखते हैं, अगर हम यहाँ पर एक रेशनल नंबर रूट टू ले लें और दूसरा ले लें रूट थ्री, ये कर दें, क्योंकि यहाँ पे अपने मन से हमको लेना है और चेक करना है कि क्या-क्या रिजल्ट आ सकते हैं, फिर उसी हिसाब से आपको जो है आंसर मैच करना है। तो जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो आपका यहाँ से क्या आने वाला है, तो यहाँ पे रूट टू लिखा है, यहाँ पे रूट थ्री लिखा है, इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो आपका हमेशा इरेशनल ही आएगा, ये आपका इरेशनल ही आएगा, इरेशनल नंबर। तो इसी तरीके से आप कोई भी नंबर लेकर सोच सकते हो और यहां पर देख सकते हो क्या-क्या चीजें आने वाली हैं। अब आप देखिए आपके ऑप्शंस क्या लिखे हुए हैं। पहला ऑप्शन है ऑलवेज ए नेचुरल, तो ऐसा नहीं हो सकता। इसमें कह रहे हैं कि ऑलवेज हमेशा, चाहे आप कोई भी वैल्यू लीजिए, आपका जो आंसर है, जो सम है, वो एक नेचुरल नंबर आएगा। तो यहाँ पे गलत हो गया क्योंकि यहाँ पर कभी रेशनल नंबर आ जाता है और कभी इरेशनल आता है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया, ऑलवेज वर्ड का यूज नहीं करेंगे।
सेकंड ऑप्शन है मे बी रेशनल और इरेशनल, ठीक है, इसके आगे बढ़ते हैं। थर्ड ऑप्शन में बोल रहे हैं कि always a rational number, third option में बोल रहे हैं ऑलवेज ए रेशनल, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है। जब हमने ये वाला कॉम्बिनेशन लिया कि हमने रूट टू रूट थ्री एज्यूम किया, तब हमारा जो आंसर है, जो सम है, वो इरेशनल आ गया, तो हमारा जो आंसर है वो इरेशनल आ गया। तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है वो भी गलत हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन में कह रहे हैं always a irrational, always irrational, तो ऐसा नहीं है। जब हमने ये वाला एज्यूम किया तब हमारा आंसर जीरो आया, जो सम है हमारा जीरो आया, जीरो एक रेशनल नंबर है, तो यहाँ पर भी ऑलवेज वर्ड का यूज नहीं करेंगे। बचता है थर्ड सेकंड ऑप्शन, कह रहे हैं मे बी रेशनल और इरेशनल, तो सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो इसका जो है सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। कभी आपका रेशनल भी आ सकता है और कभी आपका इरेशनल भी आ सकता है, तो इसका जो है वो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। The sum of two irrational number may be rational और इरेशनल। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है। तो सबसे पहले देखिए हमने आपको रेशनल और इरेशनल के बारे में बताया, फिर हमने आपको बताया कि कैसे questions आते हैं रेशनल और इरेशनल पहचानने वाले। फिर उसके बाद हम थोड़ा जो है जितना भी हमने आपको बेसिक पढ़ाया है उसको उसको पूरा कंबाइन करके questions आपके सामने ला रहे हैं, ताकि आपका जो कुछ कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो और आपकी थोड़ी प्रैक्टिस भी हो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लिखा होगा, if n is a natural number, if n is a natural number. तो सबसे पहले हम नेचुरल नंबर की बात कर लें, क्योंकि हमने अभी आपको नेचुरल नंबर के बारे में बताया नहीं है। फिर भी मोस्टली लोगों को पता ही होगा नेचुरल नंबर क्या होते हैं, लेकिन एक बार फिर भी फिर भी हम आपको बता देते हैं नेचुरल नंबर किन्हें बोला जाता है। तो नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं, one two three four five, ये इन्फिनाइट तक। तो वन से स्टार्ट होते हैं और ये इन्फिनाइट तक जाते हैं। कुल मिला के इनको बोल सकते हैं पॉजिटिव इंटीजर। तो अभी हम इंटीजर के बारे में पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे, तो आप बिल्कुल भी घबराइए मत। यहाँ पर बस आपको यहाँ यहाँ पर बस आपको इतना देखना है कि जो नेचुरल नंबर होता है वो one two three four five six इस तरीके से होता है। अब आगे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है n is a natural number then under root n. तो आपको जो है अंडर अंडर रूट एन के बारे में बोलना है। Always a natural number, always a rational number, always irrational number, either natural और इरेशनल नंबर। ठीक है, तो हमको जो है ये तो हो गया एन, एन हमारे पास जो है वो एक नेचुरल नंबर है और आपको क्या बोलना है, आपको बोलना है अंडर रूट एन के बारे में। ठीक है, अंडर रूट एन क्या क्या हो सकता है।
तो देखिए हम जो n की वैल्यूज है यहाँ पर लेंगे और उसको चेक करेंगे कि ये नंबर रेशनल है या इरेशनल है, फिर उसके बाद हम ऑप्शंस पे जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर वन लेंगे, तो अंडर रूट वन करोगे तो ये क्या हो जाएगा वन, फिर अंडर रूट टू लिखोगे तब ये क्या हो जाएगा अंडर रूट टू। आप सभी लोगों को पता है जो रूट टू होता है वो एक इरेशनल नंबर होता है। रूट टू क्या होता है, एक इरेशनल नंबर होता है। और जो ये वन लिखा है, वन क्या है, वन रेशनल नंबर है। वन क्या है, रेशनल नंबर। अच्छा, इसके साथ में वन क्या है, ऊपर ही लिखा हुआ है, वन क्या है, नेचुरल नंबर भी है। तो ये रेशनल नंबर भी है और नेचुरल नंबर भी है। चलिए आगे आगे जो है और वैल्यूज यहाँ पे पुट करते हैं। रूट थ्री रखोगे, अंडर रूट थ्री करोगे, इसके बाद जब वैल्यू रखोगे फिर से ये क्या हो गया, रूट थ्री क्या होता है, इरेशनल होता है, आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से पता है। चलिए एक और वैल्यू रखते हैं और फिर ऑप्शन की तरफ जाते हैं। रूट फोर, तो अंडर रूट फोर ये किसके बराबर होता है, टू के बराबर होता है। टू क्या है, एक रेशनल नंबर है, टू एक रेशनल नंबर है। रेशनल नंबर होने के साथ साथ में टू क्या है, एक नेचुरल नंबर भी है, तो ये एक नेचुरल नंबर भी है। नेचुरल नंबर को बोलते हैं प्राकृतिक संख्या। चलिए यहां पर हमारे पास काफी सारे हमने यहां पर नंबर्स पुट करके यहां पर देखा और हमको यहां पर कुछ अलग अलग रिजल्ट मिले। अब हम यहां पर देखेंगे ऑप्शंस की ओर। देखिए पहला ऑप्शन कह रहा है ऑलवेज ए नेचुरल नंबर, मतलब कि हर कंडीशन में आपका जो आंसर है वो एक नेचुरल नंबर आना चाहिए। तो आप यहां पर देख सकते हो कभी नेचुरल नंबर आया है और कभी नेचुरल नंबर नहीं आया, तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा। ऑलवेज कह रहा है तो ऑलवेज की वजह से पहला ऑप्शन गलत हो गया बिल्कुल। Second option always a rational number, मतलब कि आप कोई भी वैल्यू रखते हो जो आपका आंसर है वो हमेशा एक रेशनल नंबर आना चाहिए, तो ऐसा भी आप यहां देख सकते हो, जरूरी नहीं है, तो आपका जो है सेकंड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन कहेंगे, थर्ड ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। थर्ड ऑप्शन में क्या कह रहा है, ऑलवेज ए इरेशनल नंबर। तो जैसा आप देख सकते हो कि हमेशा इरेशनल भी नहीं आ रहा है, कभी रेशनल आता है कभी इरेशनल आता है। फोर्थ ऑप्शन क्या है, either a natural number or irrational number. तो फोर्थ ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे, कह रहा है ऑल, कह रहा है कि आइदर नेचुरल नंबर, यानी कभी नेचुरल नंबर आता है या कभी इरेशनल आता है। तो देखिए कभी नेचुरल आया कभी इरेशनल आया, फिर से इरेशनल नेचुरल, यानी हमको सिर्फ दो ही कैटेगरी देखने को मिली है। पहली कैटेगरी क्या है नेचुरल की, और दूसरी कैटेगरी क्या है इरेशनल की। तो यहां पर फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हम ऑप्शन यहाँ पर एक एक नंबर को पुट करेंगे और देखेंगे कि चीजें क्या आ रही हैं, फिर उसके बाद हम ऑप्शंस को एलिमिनेट करके आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो देखिएगा हमने रेशनल नंबर और इरेशनल को लेकर बहुत सारा डिस्कशन कर लिया है और बहुत सारी प्रैक्टिस भी कर ली है। तो यहाँ पर मोस्टली अच्छे अच्छे QUESTIONS यहाँ पे कराए गए हैं और सारे QUESTIONS जो हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं और अभी बेसिक हम पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर अभी आपको कोई भी डिफिकल्ट क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा।
अभी हम थोड़ा और आगे आपको बताएंगे, फिर उसके बाद में चीज़ें जो है बढ़ती जाएंगी और आप जो स्टैंडर्ड है वो भी बढ़ता जाएगा। तो ये तो रेशनल और इरेशनल का पूरा डिस्कशन हो गया यहाँ पर। तो रेशनल और इरेशनल को लेकर आपके मन में कोई भी डाउट अब नहीं बचा होगा, ये उम्मीद करते हैं, क्योंकि हमने आपको सारा का सारा पूरा बता दिया जो भी कॉन्सेप्ट था, रेशनल में क्या-क्या होता है और इरेशनल में क्या-क्या होता है। यहाँ तक कि हमने अच्छे अच्छे questions भी आपको करा दिए। तो I hope आपको रेशनल और इरेशनल में अब कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, हमने आपको जो है रियल नंबर्स के दो पार्ट बताए थे। एक तो हमने बताया था रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर, जिसकी जो है हमने कंप्लीट चर्चा कर ली है। और सबसे पहले हमने स्टार्टिंग में बताया था real number, there are two type of real number, first is integer, second is decimal. तो डेसिमल पे हमने आ, पूरा कंप्लीट डिस्कशन कर लिया है। अब बात आती है इंटीजर की। रियल नंबर के दो पार्ट हैं, एक तो इंटीजर है, दूसरा है डेसिमल। डेसिमल तो हमने कंप्लीट कर लिया है, अब बात आती है इंटीजर की। तो रियल नंबर का एक पार्ट है इंटीजर, इंटीजर। तो सबसे पहले हम जानेंगे इंटीजर होता क्या है। हिंदी में इसको बोलते हैं पूर्णांक। तो सबसे पहले हम यहां पर एक नंबर लाइन ड्रा करेंगे, और आप सभी लोगों को नंबर लाइन के बारे में तो पता ही है। तो नंबर लाइन पे जो भी बाय डिफॉल्ट डिजिट शो किए जाते हैं वो सारे के सारे इंटीजर होते हैं। यहाँ पे जो भी शो किया जाता है बाय डिफॉल्ट वो सारे के सारे क्या होते हैं, हमारे इंटीजर होते हैं। ये इसको आप अगर अपनी लैंग्वेज में समझना चाहो तो आप किस तरीके से समझ सकते हो इंटीजर को, कि एक आपके पास कंप्लीट नंबर होना चाहिए, आपके पास एक कंप्लीट नंबर होना चाहिए, यानी कि 3.1 पॉइंट पॉइंट जैसी चीज नहीं होनी चाहिए, एक कंप्लीट नंबर होना चाहिए। पॉजिटिव हो या निगेटिव हो इससे फर्क नहीं पड़ता है, बस आपके पास एक कंप्लीट नंबर होना चाहिए। ये तो हो गया, हम अपने जो है लैंग्वेज में इसको समझ जाएंगे इस तरीके से। तो जो आपका ये ये जो आपका पार्ट है इसको बोलेंगे पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर। तो देखिएगा पॉजिटिव इंटीजर जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो, ये plus one plus two plus three plus four, ये आपके सारे के सारे पॉजिटिव INTEGERS हैं। और इधर जो आप देख सकते हो ये सारे के सारे क्या है, निगेटिव, ये आपके निगेटिव इंटीजर हैं। ठीक है, अब आप अब बात आती है यहाँ पर जीरो की। तो बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि जीरो प्लस में रखते हैं या जीरो माइनस में रखते हैं। तो मोस्टली लोग बोलते हैं कि जीरो को प्लस में रखा जाता है तो प्लस कैटेगरी में होता है। ऐसा कुछ नहीं है, जीरो को ना तो पॉजिटिव इंटीजर में रखा जाता है और ना ही निगेटिव इंटीजर में रखा जाता है। जीरो को खुद एक कैटेगरी में रखते हैं, वो क्या बोलते हैं, जीरो इंटीजर, तो हमारे पास तीन टाइप के इंटीजर होते हैं। There are three type of integer. First is zero integer, positive integer और निगेटिव इंटीजर। तो यहां से एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जीरो को positive integer, zero positive integer होता है या फिर निगेटिव इंटीजर होता है। तो आपका जवाब क्या होगा? जीरो ना ही पॉजिटिव है ना ही निगेटिव है। तो ये आपका एक हो गया। अब देखिएगा यहां पर जो पॉजिटिव इंटीजर होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर को नेचुरल नंबर बोला जाता है। ये आप नोट डाउन कर लीजिए, जो पॉजिटिव इंटीजर होते हैं उनको नेचुरल नंबर बोला जाता है। यहां पे क्या लिखा हुआ है? निगेटिव इंटीजर। पॉजिटिव इंटीजर को हमने नेचुरल नंबर बोल दिया। तो देखिए अब हम बात करेंगे दो पॉइंट की, वो आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नॉन पॉजिटिव इंटीजर किसे कहते हैं और नॉन निगेटिव इंटीजर किसे कहते हैं। तो नॉन पॉजिटिव इंटीजर का क्या मतलब होता है? नॉन पॉजिटिव मतलब कि जितने भी INTEGERS पॉजिटिव हैं उनको आप छोड़कर सारे के सारे INTEGERS लिख दीजिए। पॉजिटिव वाले इंटीजर को आप छोड़कर सारे के सारे लिख दीजिए। तो नॉन पॉजिटिव इंटीजर यानी कि पॉजिटिव वाले ये हैं, इनको हमने छोड़ दिया और बाकी सारे को लिख दिया। Zero, minus one, minus two, minus three, minus four, infinite तक, इस तरीके से। अब बात आती है नॉन निगेटिव इंटीजर की। तो नॉन निगेटिव इंटीजर मतलब कि निगेटिव वाले INTEGERS को आप छोड़ दीजिए, बाकी सारे के सारे इंटीजर लिख दीजिए। तो निगेटिव वाला ये है, ये निगेटिव इंटीजर है, तो हमने इसको छोड़कर बाकी सारे के सारे INTEGERS को लिख दिए, लिख देंगे zero plus one plus two plus three, ये इन्फिनाइट तक। अब आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, जो नॉन निगेटिव INTEGERS हैं इन्हीं को बोलते हैं होल नंबर, इन्हीं को बोलते हैं होल नंबर, पूर्ण संख्या है। जो पॉजिटिव इंटीजर है उनको बोलते हैं नेचुरल नंबर। जैसा कि अभी हमने अभी हमने आपको क्वेश्चन कराया था तब बताया था कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं, तो ये होते हैं natural number plus one plus two plus three, इसी तरीके से इनफाइनाइट तक। और ये है होल नंबर, जब इसमें आप जीरो भी ऐड कर दोगे तब आपका होल नंबर बन जाएगा, यानी कि नॉन निगेटिव INTEGERS को ही होल नंबर बोला जाता है। आज के इस क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट क्लास में आपको पॉजिटिव INTEGERS के बारे में बहुत सारा कुछ बताया जाएगा कॉन्सेप्ट, और इसी पर हम आगे चर्चा करेंगे और इसी में ही हम आपको प्राइम नंबर, कंपोजिट नंबर, ये सारे के सारे इवन नंबर, ऑड नंबर, ये सारे के सारे आपको डिवीजन बताए जाएंगे। तो आगे का जो हमारा टॉपिक है वो पॉजिटिव इंटीजर पर रहने वाला है। तो प्राइम नंबर्स के बाद आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और अच्छी अच्छी क्वालिटी के क्वेश्चंस होंगे। आपका जो है स्टैंडर्ड प्राइम नंबर्स में बढ़ने वाला है। जब हम प्राइम नंबर्स आपको बताएंगे तो वहां पर क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड बहुत ही बढ़ने वाला है। आप लोग जो है पेशेंस बनाकर रखिएगा। यहाँ पर अभी आपको जो है सिर्फ और सिर्फ बेसिक समझाया जा रहा है और छोटे मोटे क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं, ठीक है।
लेकिन जब जैसे जैसे आपकी जो है क्लासेस बढ़ती जाएंगी और आपका स्टैंडर्ड भी बढ़ता जाएगा तो क्वेश्चन की क्वालिटी और क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड भी बढ़ता जाएगा। तो प्राइम नंबर्स में आपको जो है क्वेश्चन के स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन। यहाँ पे जितना भी आपको ये बेसिक बताया जा रहा है वो आप नोट डाउन करते रहिएगा, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ देते हैं, जैसा कि लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन जो होते हैं और जैसा कि हम यहाँ पे आपको करा भी रहे हैं, तो वो क्वेश्चन आपके डायरेक्टली टाइम सेविंग होते हैं। अगर आपको पता है अच्छी तरीके से तो आप क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ोगे और आंसर टिक कर सकते हो। तो ठीक है, आ-, आज की इस क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं और कल स्टार्ट करेंगे अपना पॉजिटिव इंटीजर। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, have a nice day, thank you.